Hello everyone, welcome back to my channel 36,000 नियोजित सिक्षकों की नौकरी पर खत्रा प्रदेश में 2006 से 2015 के बीच नियुक्त हुए 91,000 से अधिक नियोजित सिक्षकों में से करीब 65,000 सिक्षकों ने ही निगरानी जांच के विशेज पोल्टल पर अपनी दस्तावेज अपलोड किये हैं इस तरह अब 36,000 नियोजित सिक्षकों पर गाज गिरना तै है हलाकि सेक्षनिक अब प्रसेक्षनिक दस्तावेज जमा करने के लिए अभी एक दिन यानि 20 जुलाई तक का समय बाकी है समय सिमा पूरी होने के बाद दस्तावेज अपलोड ना करने वाले सबी सिक्षकों को कारण बताओ नोटिस भी जारी किये जाएंगे जानकारों के मताविद नोटिस के बल आप चारिकता होगी दरसल दस्ताबेज अप्लोड नहीं करने वाले सिक्षकों को 36,000 नियोजित मान लिया जाएगा और उनके दस्ताबेज पूरी तरफ फरजी है ऐसे सिक्षकों के खिलाप नौकेबल प्रात्मी की दर्ज कराई जाएगी बलकि उनसे अब तक दिये गए वेतन की असूली भी की जाएगी सिक्षा विभाग ने अपने एक आदेश में इस बात को साफ तोर पर उले किया है दस्ताबेज अप्लोड करने की अंतिम्ति थी आज जिन 65,000 नियोजी सिक्षकों ने विशेश पोर्टल पर दस्ताबेज अप्लोड किये है उनके दस्ताबेजों की जाज निगरानी विभाग 20 जुलाई के बाद से शुरू कर देगा सुत्रों के मताबिक इस सम्मंद में विशेश रूप से उनके टीटी और सेक्सिक दस्ताबेज की विशेश जाज होगी क्योंकि सरकार को इस बात की पुक्ता जानकारी मिली है कि सबसे ज़्यादा फरजीवारा इनी दस्ताबेजों में हुई है वो लेखनी है कि 11 जुलाई तक केवल साड़े दस हजार सिक्षकों की दस्ताबेज जमा किये गए थे जबकि अंती महपते में दस्ताबेज जमा करने वाले सिक्षकों की संक्या 65,000 पहुँच गया जानकारों के मताविक सामाने तोर पर एक लाग से अधिक सिक्षकों को दस्ताबेज अपलोड करने थे इन में से 10,000 ऐसे सिक्षक है जो या तो त्याग पतर दे चुके है अत्पा उनकी मौत हो चुकी है वो लेखनी यह है कि इससे पहले चार साल से चल रही निगरानी जाच की तमाम नोटिस के बाद भी नियोजनी काईयों ने एक लाग से अधिक सिक्षकों के सेक्षनिक एबंप्र सेक्षनिक दस्ताबेज जमा नहीं किये थे बाद में सिक्षा भी भाग ने ने लिया कि दस्ताबेज जमा करने की जबाब दे ही सिक्षकों की होगी ओनलाइन दस्ताबेज जमा करने के लिए बिस्स पोर्टल भी बनाया गया था तो आज इसका अंतिम्ति थी है मतलब 20 जुलाई अंतिम्ति थी है पोर्टल पे दस्तावे जमा करने का लेकिन अभी तक 36,000 सिक्षकों ने अपना जो डॉकुमेंट है पोर्टल पे अप्लोड नहीं किया है तो इन लोगों के नौकरी पे खतरा है और इन लोगों के डिग्री क तो फर्जी मानते हुए सिक्षकों को मतलब हटा भी दिया जाएगा और शाथ ही प्रात्वी की दर्ज कराई जाएगी और वितन असुली भी की जाएगी तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही मैं मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पापाँ